असलाम अलेकुम अच्वे टॉपिक का नहीं है स्किन ओफ अम्फीबियन्स बहुत असान और सिंपल सा टॉपिक है देखें अम्फीबियन्स की जो स्कीन है वो बटा डर्मिस और एपीडर्मिस से बनी होती है एपीडर्मिस की मेरे बज़े सबसे बड़ी पहचान है कि इगमेंटिट सेल लेयर्स आपको नजर आएगी डर्मिस के अंदर आप जैसे के देखा जाए फॉर एग्जैंपल केराटीन लेयर भी मुझूद होती है केराटीन लेयर कौन से होते हैं जो के डेड़ सेल से मिलकर बनती है केराटीन एक टफ इंपर्मियबल प्रोटीन होती प्रोटेक्ट करती है अब्रेसिव डेमज और अल्टरा वालर रेसे किसको मेरे बचे सकीन को कोई से सकीन मेरे बचे अम्फीबेंस की शिकन को इसी तरह जो एमफीबेर्ट के स्कीन इसके पाथ मेंद के अब अब करने में मदद देती है वह सथ शुरी नर्व और टार स्कीन के पास सबसे पहले केराटीन प्रोटीन सबसे उपर उसके निचे एपिदरमस है उसके बार भी इस है जिसके बार लूस फाइबर उसके बार तफ फाइबर आते हैं अब यह मुकस और सीरस ग्लार का का ये जैसा कि यूद करता मुकस ओल बोडी के बार और बार मिलेगब मेरे बाझे मेरे बार मिलेगा खून को मिरे बाझे को कर देता corresponding posled तेज्जर और स्लिपरी बोड़ी बना देता और प्रोटेक्ट करता वे यह कौन करता है मिंकड़ों मेहां वाल होता हैं मिंकड़ों देता हैं मेहां से कुरटउक ढूत है जो की छोटीक्टटे बचने में मदद रही हुँद देता तो यह मेरे बच को टोपिक पढ़ह ये अम्फीबियर से बाकी लेक्चर भी अप्लोड़ीड है स्किन के उपार जैसे कि फिशिस रप्टाइल्स बर्ड्स और मेमर्स अगार भी ओके बैटा अलाहाफीस